नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, चीन ने भारत को बड़ा झटका दिया है, नुकसान पहुँचाने की कोशिश करी है और इससे भारत को अरबों डॉलर का नुकसान होगा। जी हाँ, ये नुकसान होगा क्योंकि ये प्रतिबंध भारत पर लागू कर दिए गए हैं और ऐसे ऐसे घटिया बहाने बनाए गए हैं जिन्हें आप सोच भी नहीं सकते। मैं आपको बताऊंगा कि किस बहाने भारत को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की गई, लेकिन भारत को इसमें एक अपॉर्चुनिटी भी है क्योंकि चीन ने जिस रास्ते भारत को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करी है, अगर भारत उसी रास्ते से चीन को करारा जवाब दे तो भारत चीन को अरबों डॉलर के नुकसान पहुंचा सकता है। जितना उन्होंने भारत को पहुंचाया ये तो कुछ भी नहीं है, भारत 20-30 गुना इससे ज़्यादा चीन को नुकसान पहुंचा सकता है, बशर्ते भारत सही तरीके से सही टैक्टिक इस्तेमाल करते हुए चीन को उसी रास्ते करारा जवाब दे। तो इस वीडियो में आपको सारी डिटेल में बताने वाला हूँ। चलो दोस्तों, वीडियो को हम शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि लद्दाख में कई दिनों से उन्होंने 10-15 दिन हो गए स्टैंड ऑफ रखा हुआ है। वो ना तो मतलब कि वो यही चाहते हैं जैसे कि डोकलाम में भारत और चीन ने नेगोशिएट कर लिया था, ऐसा ही कर लिया, लेकिन भारत ने साफ कर दिया है कि इस बार भारत नहीं हटेगा, वहाँ पर चीन को पीछे हटना होगा। और भारत का स्टैंड बहुत सख्त है और चीन को डर इस बात का है कि भारत को जो सपोर्ट मिल रहा है, समर्थन मिल रहा है, वो ऑल ओवर the world मिल रहा है। तो इसलिए वो सीधे सीधे तो भारत को टारगेट नहीं कर नहीं सकते, ना कोई मिलिट्री एक्शन ले सकते हैं भारत के खिलाफ, क्योंकि चीन के साथ तो कोई भी नहीं होने का। अगर भारत के साथ वो मिलिट्री एक्शन लेंगे तो रूस भी उनका साथ नहीं देगा। रूस हो सकता है कि एक तरफ हट जाए, ना तो भारत का साथ दे ना चीन का साथ दे, यानी कि चीन को इसमें ज़्यादा नुकसान है। तो चीन ने एक नया रास्ता ढूंढ निकाला है भारत को चोट पहुँचाने का, वो है भारत के जो इम्पोर्ट्स हैं टू चाइना, वो उन्हें कट करने का। दरअसल आपको पता होगा कि चीन भारत को जो टेक्नोलॉजी जैसे कंपनी होती है, मोबाइल वगैरह हर चीज़ के एक्सपोर्ट करता है और सालाना अस्सी अरब डॉलर के आसपास की कमाई कर ले जाता है। लेकिन अब से तीन साल पहले हालत ये थी कि भारत के जो एक्सपोर्ट थे टू चाइना वो मुश्किल से पंद्रह से सोलह अरब डॉलर थे। तो ऐसे में भारत और चीन ने एक नया मैकेनिज्म निकाला कि भारत जो उनके साथ डेफिसिट है उसे कम करने के लिए भारत ज़्यादा से ज़्यादा पोर्क का निर्यात करेगा। और ये इंडस्ट्री भारत में इतनी बूम कर गई कि अरबों डॉलर की बन चुकी है आज। जी हाँ, ये भारत जो चीन को सबसे ज़्यादा पोर्क एक तरीके से निर्यात करता है और दो और चीन दुनिया का सबसे बड़ा पोर्क आयातक देश है, यानी वो सबसे बड़ा इम्पोर्टर है और भारत बहुत बड़ा एक्सपोर्टर है टू चाइना। तो अब ऐसे में चीन ने जो लद्दाख में जो स्टैंड ऑफ हो रहा है, इसी दौरान एक बहाना बनाकर इस निर्यात को रोक दिया है, इस पर प्रतिबंध लगा दिया है। क्या बहाना उन्होंने बनाया है? उन्होंने बहाना बनाया है स्वाइन फ्लू का। अब आप मुझे बताइए, स्वाइन फ्लू तो कई सालों से लगातार आता रहा है, तब तो उन्होंने बैन लगाया नहीं। इसके अलावा स्वाइन फ्लू कई ऐसे देशों में भी फैला है जहां पर लगातार चीन इंपोर्ट किए जा रहा है, वहां से पोर्क और पोर्क का आयात उन्होंने बढ़ा दिया है। ये देखते हुए देखिए, और इसे वो जो प्रच, उन्होंने प्रचारित क्या किया है अपने देश में, भारत को तो ये कह दिया कि जी आपके यहाँ स्वाइन फ्लू है इसलिए हम पोर्क का निर्यात नहीं करेंगे, आयात नहीं करेंगे, लेकिन अपने देश में जो ग्लोबल टाइम्स है उनका दूसरे न्यूज़पेपर है, ये कहकर प्रचारित कर रहे हैं कि हमने भारत को नुकसान पहुंचाया है, हमने अपने दुश्मन भारत को चोट पहुंचा दिया, उनके इंपोर्ट करके उन्हें करारा जवाब दिया है, सबक सिखाया है। इस तरह के शब्द इस्तेमाल कर रहे हैं भारत अपने देश में।
तो वह सोच सकते हैं। तो अब इसमें भारत के लिए क्या अपॉर्चुनिटी है? भारत के लिए अपॉर्चुनिटी है कि भारत भी ऐसे ही बहाने बनाकर, जिस तरीके के बहाने उन्होंने बनाए हैं, हम उनकी टेक्नोलॉजी कंपनियों को भी एक तरीके से बैन करवा सकते हैं, कुछ भी कह सकते हैं, बल्कि उनके खिलाफ तो हमें ज़्यादा सबूत है। भाई अमेरिका ने कह रखा है कि जो चीनी कंपनियां हैं वो जासूसी करती हैं, चिप्स लगाती हैं अपने मोबाइल में। हम भी कह सकते हैं प्राइवेसी का खतरा है, इसलिए हम आपके मोबाइल नहीं ले सकते। हम आपकी जो कंप्यूटर आते हैं, आप, आप हमारे देश में इंपोर्ट करवाते हैं, जो लैपटॉप होते हैं, इनमें हमें प्राइवेसी का खतरा है, इसलिए हम अभी के लिए रोक रहे हैं, पहले जांच करेंगे। इतने में उनकी कंपनियां बैंकरप्ट हो जाएंगी, क्योंकि बहुत सारी कंपनियां तो ऐसी हैं जो भारत पर ही निर्भर है। तो ऐसे में भारत के पास अच्छी अपॉर्चुनिटी है चीन को करारा जवाब देने की। आपका इस पर क्या व्यू पॉइंट है, कमेंट करके मुझे जरूर बताएगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी बहुत सारी डिफेंस, फॉरेन पॉलिसी और फाइनेंस रिलेटेड वीडियो के लिए। Thank you much for watching video.